का शव का कहीं से उसको मिल जाए पुलिस इसी लिए लगाता जंगलों की खाकचान रही है अगली बड़ी ख़बर करू करेंगे और अब दिल्ली पुलिस का शिकंजा कसेगा सीरियल किलर एंगल से भी पूरे मामले की जाच होगी पुलिस को ये भी शक है कि कहीं इस से पहले भी तो इसने कुछ और हत्याय तो नहीं कर रखी दूसरी लड़कियों से भी पुलिस पूछताच करेगी आपको बता दे कि शुरद्धा के मडर के बाद जो लड़कियां घर लेकर आया था उनसे भी पूछताच करेगी पुलिस तो पुलिस अब हर एंगल से जाच कर रही ह हैं गुरुगराम में महिलाओं के साथ अच्छा व्यवार नहीं था वहां से इसको निकाला गया इसके अलावा भी बहुत सारे खुलासे इससे जुड़े हो रहे हैं लगातार ही अपने स्टेट्मेंट चेंज करता है कभी कहता है कि महरौली के जंगल में इस देशव के वहां से भी पुलिस ने जानकारी ली है और सूत्रों के हवाले से खबर ये कि इसका विवहार औरतों के महिलाओं के प्रती अच्छा नहीं था इसलिए इसे नौकरी से निकाला महिलाओं ने इसको शिकायत की थी और एक और खुलासा जो हुआ कि नशे का आधी है गांजा पीता है गांजा पीके ही इसने मडर किया और मडर के बाद भी श्रद्धा का जब इसने मडर कर दिया उसके बाद भी ये गांजा रात भर पीता रहा रात को तक्रीबन 9 से 10 बजी के बीच इसने गला दवा कर श्रद्धा की हत्या की और शफ के पास बैठ कर रात भर गांज ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखके रहे है योज़ 24